दोस्तो भारत और इंग्लेंड के बीच खेले जा रहे टेस्ट मैच के दोरान बखेरा खरा होते दिख रहा है मैच के चौते दिन इंग्लेंड के फिल्डर्स ने गेंद को जूते के स्पाइक से खराब करने का वीडियो सामनी आया है वही मैच के दुरान टीवी पर यह वीडियो दिखाया गया हाला कि यह साफ नहीं हो पाया कि गेंट की सता से छेरचार करने वाला खिलारी कौन थे क्योंकि वीडियो में केवल उनके जूते ही दिख रहे हैं हाला कि इसमें दिखाय दिया कि पीले सोल वाले एक खिलारी ने जूते के नीचे गेंट को दबाया दरसल गेंट से स्विंग हासिल करने के लिए उससे छेरचार की जाती है वही इंग्लेंड के तेजगिंद भाज स्टूर्ट ब्रॉड ने हाला की जनकारी दी कि वीडियो में मार्क वूड और रौरी बनर से हैं स्टूर्ट ब्रॉड टेस्ट स्रीज से बाहर हो चुके हैं लेकिन वे लॉड्स टेस्ट में कमेंटरी कर रहे हैं उन्होंने गेंद को जूदे के नीचे दबाने की घटना का बचाओ भी किया उन्होंने ट्वीट कर बताया कि मार्क वूड गेंद को रौरी बनर से पैरो के नीचे से निकालना चाते थे लेकिन चूप गयें यह सब एक्सिडेंटली हुआ उन्होंने साथ ही कहा कि घटना का स्क्रीन सोट लेने के बजाए पूरा वीडियो देखा जाए वहीं सोनी स्पोर्स के लिए कमेंटरी कर रहे हर्स भोगले ने कहा कि जब भी इस तरह की घटना होती है तो मैच रेफरी और अमपायर गेंद की जाच करते हैं और उसके हिसाब से एक्सन लेते हैं वहीं जरूरत पढ़ने पर गेंद को बदल भी दिया जाता है लेकिन ब्रॉड ने ट्वीट कर इसके बारे में भी प्रतिकिरिया दी उन्होंने कहा कि ऐसा गेंद के खराब होने पर ही किया जाता है यह ठीक वैसे ही होता है जैसा छक्का लगने पर गेंद दर्सकों में जाता है अकर नुकसान नहीं हुआ तो फिर बदलाओ की जरूरत क्यों है मगर यहां यहां बात जानना भी जरूरी है कि अमपायर्स ने गेंद को जूते से दबाने को लेकर इंगलिस प्लेयर्स को किसी तरह की चेतावनी भी नहीं दी यहां यहां लूते है